आज हम जानेंगे कर्म की तीन मुख्य अवस्थाओं के बारे में, यानी बंध, सत्ता और उदय के बारे में। सबसे पहले जानते हैं बंध के बारे में, यानी कषाय युक्त परिणामों से या भावों से या राग द्वेषमयी प्रवृत्ति से आत्मा के असंख्य प्रदेशों में कंपन और स्पंदन पैदा होता है। इस कंपन के कारण जिस क्षेत्र में आत्म प्रदेश है उसी क्षेत्र में या उसके निकटवर्ती क्षेत्र में रही हुई कार्मन वर्गना या कर्म वर्गना के पुद्गलों का आत्मा के असंख्य प्रदेशों के साथ दूध और पानी या पानी में शक्कर मिल जाती है, उस प्रकार से मिलन या बंद हो जाता है, उसी को बंद कहते हैं। दूसरी अवस्था है सत्ता, यानी कर्म बंध के पश्चात जब तक कर्म पुद्गल आत्मा के साथ बंधे रहते हैं, अर्थात न तो वे उदय में आते हैं और न ही उनकी निर्जरा होती है, वे यूं ही निश्चेष्ट पड़े रहते हैं, उस स्थिति को सत्ता कहते हैं। जैसे कि धन कमाकर तिजोरी में रख दिया हो, न उसका भोग किया और न ही किसी को दिया। इस अवस्था में जीव चाहे तो कर्मों का प्रमाण घटा भी सकता है तो बढ़ा भी सकता है, परंतु उदय में आने के पश्चात कर्मों का किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। जैसे शब्द मुंह से निकलने के पूर्व मन ही मन उसकी कैसी भी रचना की जा सकती है, किंतु मुंह से शब्द निकलने के पश्चात कुछ भी नहीं हो सकता। तो सत्ता रूप कर्म मिट्टी के पिंड जैसा होता है, जिसे कुंभकार चाहे जैसी आकृति दे सकता है, लेकिन उसी मिट्टी के पिंड को पकाने के बाद उसमें कुछ भी परिवर्तन नहीं किया जा सकता है। उसी तरह जीव कर्मों के उदय में आने के पश्चात कुछ भी परिवर्तन नहीं कर सकता है। तो ये थी दूसरी अवस्था सत्ता। अब जानते हैं कर्म की तीसरी अवस्था उदय के बारे में। बंधे हुए कर्मों का निश्चित काल या फिर अबाधा काल पूरा होने के पश्चात उसका असर प्रारंभ हो जाता है और वो फल देना शुरू कर देता है। कर्म की इस अवस्था को उदय काल कहते हैं। पहले बंध, फिर सत्ता और फिर उदय। इन तीनों के क्रम में परस्पर घनिष्ठ संबंध है। जैसे पहले बीज बोया जाता है, फिर कुछ समय तक जमीन में पड़े रहने के पश्चात बीज अंकुरित और पल्लवित होकर वृक्ष बनता है, उसके बाद उसमें फल प्राप्त होते हैं। उसी फल देने की अवस्था को उदय कहते हैं। जैसे किसी ने असाता वेदनीय कर्म का बंध किया और उसका अबाधा काल एक माह का था, एक माह पूरा होने के पश्चात असाता वेदनीय कर्म का उदय हुआ और वो व्यक्ति अचानक बीमार हो गया और वो असाता वेदनीय कर्म का अनुभव करने लगा। इसे कर्म का वेदन भी कहते हैं। उदय अवस्था तब तक चलती रहती है जितने काल की उसकी स्थिति है। उदय काल दो प्रकार का होता है, प्रदेशोदय और विपाकोदय। सबसे पहले जानते हैं प्रदेशोदय के बारे में। जिन कर्मों का वेदन केवल आत्म प्रदेशों में ही होता है वो प्रदेशोदय है, अथवा जिन कर्मों के प्रदेशों का ही वेदन होता है, रस का वेदन नहीं होता, वो प्रदेशोदय है। इन कर्म के फल के रस को जीव वेदन या अनुभव नहीं करता और उसे पता चले बिना ही कर्म उदय होकर आत्मा से अलग हो जाता है। जैसे किसी मूर्छित व्यक्ति का ऑपरेशन कर दिया जाए तो उससे प्रत्यक्ष वेदना की अनुभूति नहीं होती है। अब जानते हैं विपाकोदय के बारे में। जो कर्म परमाणु कर्मजन्य वेदना की स्पष्ट अनुभूति करवा कर ही आत्मा से अलग होते हैं वे विपाकोदय कहलाते हैं। विपाकोदय ही आत्मगुणों का घात करता है और नए कर्म उत्पन्न करता है। प्रदेशोदय से नए कर्म उत्पन्न नहीं होते और न ही आत्मगुणों का घात होता है। विपाकोदय छह प्रकार का होता है। पहला है द्रव्य विपाकोदय, यानी जैसे मिठाई अधिक खाई तो शुगर या शक्कर की बीमारी हो गई, गंदा पानी पीने से पेचिश या दस्त लग गए या पेट की कोई बीमारी हो गई, तो द्रव्य के निमित्त से कर्म का उदय में आना द्रव्य विपाक उदय है। अगर ये हेतु नहीं मिलते तो कर्म का विपाक उदय में नहीं आता। दूसरा है क्षेत्र विपाकोदय, यानी क्षेत्र के प्रभाव से कर्म का उदय होना क्षेत्र विपाकोदय कहलाता है। जैसे धूप में जाने पर गर्मी का अनुभव होता है और ठंडे स्थान पर जाने से जुकाम आदि की बीमारी होती है। तीसरा है काल विपाकोदय। काल के प्रभाव से जो कर्मों का उदय होता है उसे काल विपाकोदय कहते हैं। जैसे मौसम बदलने पर बीमारी आ जाना, सर्दी में खांसी, दमा आदि की तकलीफ होना, गर्मी में लू लग जाना इत्यादि। चौथा है भाव विपाकोदय, यानी वर्तमान में कोई स्पष्ट बाहरी निमित्त न मिले किंतु पुरानी यादों या स्मृति या भावी आशंका से क्रोध पैदा होना। जैसे किसी व्यक्ति को चिंता से हार्ट अटैक हो जाता है, सोचते सोचते ही क्रोध के आवेश से रक्तचाप बढ़ जाता है, तो ये भाव विपाकोदय है।
पांचवा है भव विपाकोदय, जैसे दर्शनावरणीय कर्म सभी संसारी जीवों के होता है, फिर भी मनुष्य और तिर्यंच जीवों को निद्रा आती है, देव और नारकी जीवों को निद्रा नहीं आती, तो ये भव कारण है या भव विपाकोदय है। छठा है हेतु विपाकोदय, यानी स्पष्ट बाहरी निमित्त के मिलने पर उससे संबंधी कर्म का उदय होना, जैसे पत्थर को ठोकर लगी और गिर जाने पर हड्डी का फ्रैक्चर हो गया, तो ये असाता वेदनीय का हेतु विपाकोदय है। तो ये थी कर्म की तीन मुख्य अवस्थाओं की जानकारी। कितने लोगों को बंध, सत्ता, उदय अच्छे से समझ में आ गया और कितने लोगों को अच्छे से समझ में नहीं आया, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।